Hello friends, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में GIC lecture sociology practice set number 47 को सॉल्व करेंगे। ये practice set बिल्कुल ही सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है। वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ practice set को सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आज के practice set में आपके टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज हमारे practice set नंबर 47 के क्वेश्चन नंबर 1 को। आज हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, समाजों एवं संस्कृतियों के विपरंपराकरण से गुजरने की प्रक्रिया जानी जाती है। ऑप्शन नंबर ए है पश्चिमीकरण, ऑप्शन नंबर बी है नगरीकरण, ऑप्शन नंबर सी आधुनिकीकरण और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी वैश्वीकरण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि वैश्वीकरण। समाजों एवं संस्कृतियों के विपरंपराकरण से गुजरने की प्रक्रिया वैश्वीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन के नाम से जानी जाती है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी संकल्पना को एम एन श्रीनिवास द्वारा संस्कृतकरण से प्रस्थापित नहीं किया गया है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया ब्राह्मणीकरण और शूद्रीकरण, ऑप्शन नंबर बी है ब्राह्मणीकरण और क्षत्रियकरण, ऑप्शन नंबर सी क्षत्रियकरण और शूद्रीकरण और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी ब्राह्मणीकरण और पश्चिमीकरण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि ब्राह्मणीकरण और पश्चिमीकरण। डॉक्टर श्रीनिवास ने संस्कृतकरण को परिभाषित करते हुए कहा है कि संस्कृतकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोई निम्न हिंदू जाति अथवा कोई जनजाति किसी उच्च प्राय द्विज जाति की दिशा में अपने रीति रिवाज, कर्मकांड, विचारधारा तथा पद्धति को बदलता है। यह किसी जात की सांस्कृतिक गतिशीलता का स्वरूप है। Religion and society among the Jats of South India में डॉक्टर श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण की अवधारणा प्रस्तुत की है। सर्वप्रथम श्रीनिवास ने इस सिद्धांत का नाम ब्राह्मणीकरण दिया है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा थर्ड क्वेश्चन है, निम्नलिखित विचारों को पढ़ते हुए यह स्पष्ट कीजिए कि कौन सा विचार संस्कृतकरण को संकेत करता है। ऑप्शन नंबर ए है ऊंची प्रसिद्ध बनाने का दावा करना, ऑप्शन नंबर बी ऊंची जातियों की जीवन शैली का अनुकरण करना, ऑप्शन नंबर सी नए कर्मकांड और प्रथाओं का अनुकूलन करना और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी समस्तरीय सामाजिक गतिशीलता का होना। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि ऊंची जातियों की जीवन शैली का अनुकरण करना। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से जो संस्कृतिकरण की प्रक्रिया से संबंधित नहीं है उस पर निशान लगाएं। ऑप्शन नंबर ए है यह जाति संबंधों से संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी यह सामाजिक गतिशीलता की ओर संकेत करता है, ऑप्शन नंबर सी है इसके एक से अधिक आयाम है और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी यह ऋतु जनन संबंधी परिवर्तन है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि यह ऋतुजन यह ऋतुजनन संबंधी परिवर्तन है, यह संस्कृतिकरण की प्रक्रिया से संबंधित नहीं है, जबकि ये तीनों ही संस्कृतिकरण की प्रक्रिया से संबंधित है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आप इस वीडियो के PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए गए अभी तक जितने भी practice set हैं उन सभी के PDF वहां पे अवेलेबल हैं, जिसे आप जो है वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि GIC लेक्चरर के एग्जाम के जस्ट अगले दिन से आप लोगों के लिए UGC NET JRF के practice set प्रोवाइड किए जाएंगे। तो यदि आप UGC NET JRF की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोग को जो भी practice set प्रोवाइड किए जाएंगे, यदि आप उनको प्रॉपर एग्जाम तक जो है फॉलो करते हैं तो आपको निश्चित ही एग्जाम में सफलता मिलेगी। और उसके साथ साथ फ्रेंड्स, मैं आप लोगों के लिए UGC NET JRF के लिए रेगुलर शाम को 10 पीएम पे एक मॉक टेस्ट यानी कि टेस्ट सीरीज भी लॉन्च करने वाला हूं, जिसे जो है जो स्पेशली UGC NET JRF के पर्पज से तैयार किया जाएगा। यदि आप जो है practice set को और टेस्ट को दोनों को जो है सॉल्व करते हैं, यानी कि टेस्ट जो होगा वो टेलीग्राम चैनल पे होगा, उसकी जो टाइमिंग होगी वो रेगुलर 10 पीएम पे कंडक्ट करवाया जाएगा। तो यदि आप रेगुलर जो है कंडक्ट होने वाले टेस्ट सीरीज में टेस्ट में जो है पार्टिसिपेट करते हैं और यूट्यूब पे प्रोवाइड किए गए जितने भी practice set हैं उनको सॉल्व करते हैं तो आपको UGC NET JRF में मैक्सिमम सारे जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो सभी फंस जाएंगे और, और जो है आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी। तो आप लोग जो है ध्यान रखिएगा, GIC लेक्चरर के जस्ट अगले दिन से आप लोगों के लिए UGC NET JRF की प्रिपरेशन करवाई जाएगी। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज के हमारा अगला प्रश्न है, जब कोई निम्न हिंदू जात या कोई जनजाति या कोई अन्य समूह किसी उच्च या प्रायः दुष्ट जाति दिशा में अपने रीति रिवाज, कर्मकांड, विचारधारा और जीवन पद्धति को बदल लेता है तो इस प्रक्रिया को कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए है आधुनिकीकरण, ऑप्शन नंबर बी सार्वभौमिकीकरण, ऑप्शन नंबर सी पश्चिमीकरण और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी संस्कृतकरण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि संस्कृतिकरण। जब कोई निम्न, निम्न हिंदू जाति या कोई जनजाति या कोई अन्य समूह किसी उच्च या प्रायः द्विज जाति दिशा में अपने रीति रिवाज, कर्मकांड, विचारधारा और जीवन पद्धति को बदल लेता है तो इस प्रक्रिया को संस्कृतिकरण कहते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नांकित में पाश्चात्यीकरण की अवधारणा किसने दी? किसने दी है? ऑप्शन नंबर है योगेंद्र सिंह ने, option number B T K Oommen ने, option number C M N Srinivas ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी मैकिम मैरियट ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि एम एन श्रीनिवास ने। पाश्चात्यीकरण की अवधारणा एम एन श्रीनिवास ने दी है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, संस्कृतिकरण की प्रक्रिया के विश्लेषण में श्रीनिवास जात की व्याख्या करते हैं यथा ऑप्शन नंबर ए संरचनात्मक संवर्ग में, ऑप्शन नंबर बी अमूर्त संवर्ग में, ऑप्शन नंबर सी है सापेक्ष संवर्ग में और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सांस्कृतिक संवर्ग में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि सांस्कृतिक संवर्ग में। संस्कृतिकरण की प्रक्रिया के विश्लेषण में श्रीनिवास जात की व्याख्या करते हैं यथा सांस्कृतिक संवर्ग में। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, संस्कृतिकरण की प्रक्रिया के माध्यम से जाति व्यवस्था में गतिशीलता है। ऑप्शन नंबर ए मात्र एक सांस्कृतिक परिवर्तन, ऑप्शन नंबर बी मात्र एक स्थितीय परिवर्तन, ऑप्शन नंबर सी दिया गया है मात्र एक संरचनात्मक परिवर्तन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि मात्र एक स्थिति परिवर्तन। संस्कृतिकरण की प्रक्रिया के माध्यम से जाति व्यवस्था में गतिशीलता मात्र एक स्थिति परिवर्तन है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, संस्कृतिकरण की का परिणाम है। ऑप्शन नंबर ए जाति प्रणाली में संरचनात्मक परिवर्तन, ऑप्शन नंबर बी किसी जात की सांस्कृतिक गतिशीलता, ऑप्शन नंबर सी जातीय विचारधारा में परिवर्तन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी धार्मिक प्रणाली में परिवर्तन। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि किसी जात की सांस्कृतिक गतिशीलता। संस्कृतिकरण का परिणाम किसी जात की सांस्कृतिक गतिशीलता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, संस्कृतकरण को अग्रिम समाजीकरण की प्रक्रिया किसने कहा है? किसने कहा है? ऑप्शन नंबर ए है एक एक सरन ने, ऑप्शन नंबर बी है योगेंद्र सिंह ने, ऑप्शन नंबर सी है योगेश अटल ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी दीपांकर गुप्ता ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि योगेंद्र सिंह ने। योगेंद्र सिंह ने संस्कृतिकरण को अग्रिम समाजीकरण की प्रक्रिया कहा है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, भारत में परंपरा अनिवार्यता आधुनिकीकरण की प्रक्रिया को धीमी नहीं करती है, किसने इस परिघटना को परंपरा की आधुनिकता कहा है? किसने कहा है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया लॉयड आई रोडोल्फ ने, option number B Milton Singer ने, option number C Alan R Wells ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी मैकिम मैरियट ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि लॉयड आई रोडोल्फ ने। भारत में परंपरा अनिवार्यता आधुनिकीकरण की प्रक्रिया को धीमी नहीं करती है, इस परिघटना को लॉयड आई रोडोल्फ ने परंपरा की आधुनिकता कहा है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सामाजिक परिवर्तन के स्रोत कौन से हैं? ऑप्शन नंबर ए आविष्कार, ऑप्शन नंबर बी खोज, ऑप्शन नंबर सी प्रसार और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि उपरोक्त सभी। आविष्कार, खोज और प्रसार आदि सामाजिक परिवर्तन के स्रोत हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने यह माना है कि वैश्वीकरण भारतीय संस्कृति पर निश्चित रूप से दबाव डालता है? ऑप्शन नंबर ए है G S Ghurye, option number B D N Majumdar, option number C Yogendra Singh और लास्ट है option number D S C Dubey.
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि योगेंद्र सिंह। योगेंद्र सिंह ने यह माना है कि वैश्वीकरण भारतीय संस्कृति पर निश्चित रूप से दबाव डालता है। उन्होंने कहा है कि भूमंडलीकरण को एक पक्षीय ढंग से नहीं समझा जा सकता है, उसे समझने के लिए सामाजिक, आर्थिक और तकनीकी पक्ष है। तकनीकी के माध्यम से सामाजिक संरचना का बढ़ा, संचार बढ़ा है और विश्व उन्मुख चेतना बढ़ी है और जीवन शैली में बदलाव आया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, वैश्विक ग्राम का विचार किसने दिया है? तो किसने दिया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मार्शल मैकलुहन ने। सन 1960 में, कब? सन 1960 में, 60 में ग्लोबल विलेज, ग्लोबल विलेज शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग कनाडा के लेखक किसने? कनाडा के लेखक मार्शल मैकलुहान ने आधुनिक विद्युत संचार व्यवस्था, टीवी, इंटरनेट, फैक्स, टेलीविजन आदि और प्रौद्योगिकीकरण द्वारा एक सूत्र में बने आज के समस्त विश्व के लिए जो है किया गया था। मैकलुहान के अनुसार जनसंचार के नवीनतम साधनों के कारण संपूर्ण विश्व एक छोटा सा समुदाय, एक छोटा सा गाँव बनता जा रहा है। आज की दुनिया में एक कोने का व्यक्ति दुनिया के किसी दूरस्थ कोने में जो है बसे व्यक्ति से पलक झपकते ही संपर्क स्थापित कर या अनुभव करता है कि जैसे वह किसी गांव के व्यक्ति से जो है बात कर रहा है। जिस प्रकार एक गांव के सभी व्यक्ति के एक दूसरे के, एक दूसरे को जानते हैं और एक दूसरे के दुख दर्द में जो है संगी या साथी का भाव प्रदर्शित करते हैं, उसे वैश्विक ग्राम का विचार कहते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, वैश्विक व्यवस्था का आधुनिक सिद्धांत किसने, किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? तो यह किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? Option number A Ritzer, option number B Wallerstein, option number C Robertson और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी गिडेंस। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वालस्टाइन के द्वारा। अमेरिकी समाजशास्त्री तथा इतिहासकार ई वालस्टाइन विश्व व्यवस्था सिद्धांत के प्रतिपादन करने में करने वालों में जो है एक प्रमुख सिद्धांतकार हैं। उनका यह सिद्धांत उनकी प्रमुख कृति आधुनिक विश्व व्यवस्था में उद्घृत है। विश्व व्यवस्था से उनका तात्पर्य एक ऐसी संपूर्ण सामाजिक व्यवस्था से है जिसकी अपनी कुछ सीमाएं हैं तथा साथ ही जिसकी एक निश्चित जीवनावधि होती है, अर्थात जो अनंत काल तक नहीं चलती है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सार्वभौमिकीकरण एवं स्थानीकरण की अवधारणाओं के साथ किसके, किसका नाम, किसके नाम का संबंध है? ऑप्शन नंबर ए मैकी मैरियट का, option number B Milton Singer का, option number C Robert Redfield का और लास्ट है option number D S C Meyer का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मैकी मैरियट का। भारतीय ग्रामीण समाज के परिप्रेक्ष्य में सार्वभौमिकीकरण एवं स्थानीयकरण की अवधारणाओं के साथ मैकिम मैरियट का संबंध है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने ग्राम नगर सातत्य की अवधारणा दी है? किसने दी है? Option number A Louis Wirth ने, option number B Robert E Park ने, option number C Robert Redfield ने और लास्ट है option number D Henry Mann ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि रॉबर्ट रेडफील्ड ने। ग्राम नगर सातत्य की अवधारणा रॉबर्ट रेडफील्ड ने दी है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि ग्राम नगर सातत्य की अवधारणा किसने दी, यानी कि यह क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा कि ग्राम नगर सातत्य की जो अवधारणा है यह रॉबर्ट रेडफील्ड की है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ध्यान रखिएगा। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, लिव इन रिलेशनशिप एक नवीनतम प्रघटना है जो निम्न में से किस समाज में पाई और स्वीकार की जाती है? ऑप्शन नंबर ए जनजाति, ऑप्शन नंबर बी ग्रामीण, ऑप्शन नंबर सी शहरी और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी विश्वनगर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि विश्वनगर में। लिव इन रिलेशनशिप एक नवीनतम प्रघटना है जो विश्वनगर समाज में पाई और स्वीकार की जाती है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, भारत में आधुनिकीकरण के बारे में निम्न संयोजनों में कौन सा संघ है? ऑप्शन नंबर ए विसरण तथा पर संस्कृत ग्रहण, ऑप्शन नंबर बी उद्विकास तथा विसरण, ऑप्शन नंबर सी उद्विकास तथा पुनर्जनन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी विकास एवं आत्म आत्मीकरण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि विसरण तथा पर संस्कृत ग्रहण। आधुनिकीकरण में विसरण तथा पर संस्कृतकरण दोनों प्रक्रियाएं घटित होती हैं। किसी वस्तु, विचार, संस्कृति के अपने उत्पत्ति स्थान से अन्य क्षेत्रों में उत्तरोत्तर फैलाने की प्रक्रिया विसरण यानी कि प्रसार कहलाता है, जबकि एक संस्कृति द्वारा दूसरी संस्कृति के तत्वों को स्वेच्छा से अथवा दबाव से ग्रहण करना पर संस्कृत ग्रहण है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि आप लोगों के लिए GIC लेक्चरर के लिए स्पेशल जो मॉक टेस्ट कंडक्ट करवाया जा रहा है वो रेगुलर इवनिंग में 10 पीएम पे कंडक्ट करवाया जाता है। तो आप लोग जो है मॉक टेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए आज ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया गया। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, सबसे बड़ी बात, कई लोग कमेंट कर रहे हैं कि बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड उनको practice set चाहिए और अवधारणा से रिलेटेड, परिभाषा से रिलेटेड। तो मैं आप सभी को इन्फॉर्म कर देना चाहता हूँ कि आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाएँ, वहाँ पे समाजशास्त्र की अवधारणा से रिलेटेड अलग practice set का प्लेलिस्ट मिलेगा और बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड स्पेशल एमसीक्यू टाइप और विषय टाइप के अलग practice set मिलेंगे और समाजशास्त्र की परिभाषा से रिलेटेड भी आपको अलग practice set मिल जाएगा। यानी कि सभी practice set के प्लेलिस्ट अलग से बना दिए गए हैं। तो आप लोग जो है एग्जाम से पहले समाजशास्त्र की अवधारणा से रिलेटेड जो practice set है उसको सॉल्व कर लीजिएगा, बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड जितने भी practice set है उनको सॉल्व कर लीजिएगा और समाजशास्त्र की परिभाषा से रिलेटेड जो practice set है उसको भी जरूर सॉल्व कर लीजिएगा। और सबसे बड़ी बात, जीएस के पोर्शन के लिए यूपी स्पेशल के लिए भी एक वीडियो जो है बनाया गया है जो एक घंटे प्लस का है। तो यदि आप एग्जाम से पहले पहले यूपी स्पेशल का वो practice set सॉल्व कर लेते हैं तो आपको जीएस का पोर्शन भी काफ़ी हद तक कवर हो जाएगा। और जीएस का भी स्पेशल practice set प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो यदि अभी तक जो है जीएस के पोर्शन को कवर नहीं करें तो एग्जाम बिल्कुल दो तीन चार दिन बचा है, ठीक है। तो आप लोग जो है दो तीन चार दिन मैं ज़्यादा बोल गया, आज तो मोटा मुझे लग रहा है सोलह हो गया, सत्रह अठारह, बस दो दिन का समय बचा हुआ है, ठीक है। तो दो दिन का समय बचा, आप दो दिन में जितना हद से ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप चौबीस घंटे पढ़िए, क्योंकि टाइम तो बचा नहीं है अब, ठीक है। चौबीस घंटे नहीं पढ़ना होता तब जब एक आध दो महीने एग्जाम रहते हैं, बट अभी चौबीस घंटे नहीं कह रहा हूँ, अब सोना भी है, सात आठ घंटे फुल नींद लीजिए, बट कोशिश करिए कि आठ से नौ घंटे प्रेजेंट टाइम में आप अपने प्रिपरेशन को दें। इसमें अभी जितना ज़्यादा ज़्यादा आप practice set को सॉल्व कर सकते हैं, आप लोग practice set को सॉल्व करें, इससे आपके काफ़ी ज़्यादा डाउट भी क्लियर हो जाएंगे और, और इससे आपको जो है एग्जाम में काफ़ी हेल्प भी देखने को मिलेगी। तो आप लोग जो है अवधारणा से रिलेटेड, समाजशास्त्र की परिभाषा से रिलेटेड और बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो आप लोग इसको जो है अवॉइड मत करिएगा और आज से ही बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड, अवधारणा से रिलेटेड और परिभाषा से रिलेटेड और स्पेशली यूपी स्पेशल का जो practice set दिया गया है, एक practice set है ओनली एक वीडियो में सारे क्वेश्चन कवर किए गए हैं, इसको जरूर सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। चैनल के प्लेलिस्ट में सारे वीडियो अवेलेबल हैं, या आप कहेंगे तो अगर आपको कमेंट बॉक्स में ना, ना मिल रहा हो तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा, तो मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सभी प्लेलिस्ट का जो लिंक है उसे प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, कालांतर में पारिवारिक संगठन के दृष्टिकोण से पाश्चात्यीकरण है। ऑप्शन नंबर ए लाभदायक, ऑप्शन नंबर बी अधिक लाभदायक नहीं, ऑप्शन नंबर सी प्रायः हानिकारक और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी पूर्णतः हानिकारक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अधिक लाभदायक नहीं। कालांतर में पारिवारिक संगठन के दृष्टिकोण से पाश्चात्यीकरण अधिक लाभदायक नहीं है, क्योंकि इससे संयुक्त परिवार विघटित हो रहे हैं। औद्योगिकरण तथा शहरीकरण के परिणाम स्वरूप नाभिकीय परिवार का प्रचलन बढ़ता जा रहा है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, हमारे वर्तमान समाज की विशेषता है। ऑप्शन नंबर ए संस्कृतिकरण, ऑप्शन नंबर बी स्थानीयकरण, ऑप्शन नंबर सी सार्वभौमिकीकरण और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उक्त तीनों। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उक्त तीनों। हमारे वर्तमान समाज की विशेषता है संस्कृतिकरण, स्थानीयकरण तथा सार्वभौमिकीकरण। संस्कृतिकरण के माध्यम से निम्न जातियां उच्च जातियों की जीवन शैली को अपनी प्रस्थिति को ऊंचा उठाने का प्रयास करती हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, आधुनिकीकरण का अर्थ है ऑप्शन नंबर ए पुरानी विचारधारा में कोई विश्वास नहीं, ऑप्शन नंबर बी प्रत्येक पुराने तरीके के विरुद्ध, ऑप्शन नंबर सी प्रत्येक तरीके पर विवेकपूर्ण तरीके से विश्वास और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी प्रत्येक आधुनिक तरीके पर अंधविश्वास। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि प्रत्येक तरीके पर विवेकपूर्ण तरीके से विश्वास। ठीक है, यह एक जटिल प्रक्रिया है जिसमें अनेक तथ्यों का समावेश है तथा जो जीवन के भौतिक, आर्थिक, राजनैतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक एवं बौद्धिक सभी पहलुओं से संबंधित है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, वैश्वीकरण को आगे बढ़ाने हेतु तो प्रमुख प्रेरक तत्व हैं, कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए बाजार की खोज, ऑप्शन नंबर बी बहुराष्ट्रीय निवेश, ऑप्शन नंबर सी प्रौद्योगिकी इलेक्ट्रॉनिक के नए उपकरण और कंप्यूटर से जुड़ा विश्व सूचना संकुल और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से सभी। भूमंडलीकरण की अवधारणा विश्व के संबंध में एकल समिष्ट के रूप में एक नवीन चेतना के उद्भव को इंगित करती है। सामाजिक आर्थिक संबंधों का संपूर्ण विश्व तक जो है विस्तार, विस्तार वैश्वीकरण है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन धर्मनिरपेक्षता की विशेषता नहीं है? ऑप्शन नंबर ए धार्मिक सहिष्णुता, ऑप्शन नंबर बी लौकिकता, ऑप्शन नंबर सी समानता व बंधुत्व और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी संकीर्णता व कठोरता। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि संकीर्णता व कठोरता। धर्मनिरपेक्षता एक ऐसा सिद्धांत पर आधारित सामाजिक नैतिकता की एक व्यवस्था है जिसे नैतिकता के मापदंड तथा व्यवहार के निर्धारण के लिए धर्म के बिना हस्तक्षेप के वर्तमान जीवन तथा सामाजिक कल्याण की भावना पर बल दिया जाता है। भारतीय संदर्भ में लौकिकवाद और धर्मनिरपेक्षता का तात्पर्य सभी धर्मों को उसके विकास तथा प्रथाओं के पालन संबंधी समान स्तर पर प्रदान करना है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न कौन लघु परंपरा का अंग नहीं है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है लोक लोक कथा, ऑप्शन नंबर बी दंत कथा, ऑप्शन नंबर सी रामायण और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी विवाह गीत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि रामायण। लघु परंपराओं से आशय ऐसे प्रभावों से है जिसका उद्गम गांव में होता है। इसका विकास ग्रामीण समुदाय में रहने वाले अप्रबुद्ध एवं सामान्य जनों के बीच स्वतः होता है। बृहद परंपरा की भांति लघु परंपरा के परिष्करण तथा सज, सजने या संवारने का कोई सचेतन प्रयास नहीं किया जाता और ना ही इसकी अधिक छानबीन की जाती है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाज के अध्ययन में अगस्त काम्टे ने किस परिप्रेक्ष्य का उपयोग किया है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य का, ऑप्शन नंबर बी है ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य का, ऑप्शन नंबर सी दिया गया संघर्ष परिप्रेक्ष्य का और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी प्रकार्यात्मक परिप्रेक्ष्य का। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन आप लोगों से पिछले प्रैक्टिस में पूछा गया था जिसका मैक्सिमम लोगों ने सही जवाब दिया था। तो आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य का। समाज के अध्ययन में अगस्त काम्टे ने ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य का उपयोग किया है। यद्यपि इसके पूर्व भी भारतीय और पश्चिमी विचारधाराओं ने समाज की प्रकृति की जो है खोजबीन होती रही है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, समाज के अध्ययन में अगस्त काम्टे ने किस परिप्रेक्ष्य का उपयोग किया है? तो यह ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य का उपयोग अगस्त काम्टे ने समाज के अध्ययन में किया है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा लास्ट प्रश्न है, आधुनिकीकरण का अंतिम महत्वपूर्ण मापदंड है। ऑप्शन नंबर ए जन सहभागिता, ऑप्शन नंबर बी विवेकशीलता, ऑप्शन नंबर सी गतिशीलता और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी औद्योगिकीकरण। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि हमारे practice set के लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। फ्रेंड्स, ऐसा हो सकता है कि आपको आज जो है थोड़ी बारिश की आवाज़ आ रही होगी, एक्चुअली बारिश बहुत तेज़ी से हो रही है जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो, तो थोड़ी बहुत अगर बारिश की आवाज़ आ रही हो तो थोड़ा सा इसको बैकग्राउंड म्यूजिक समझ के आप लोग थोड़ा अवॉइड करिएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आया है तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दें और आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे क्या होगा हम आपके कमेंट को अपने नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर कंसिडर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।